प्रिय मित्रों, मैं अमित कुमार, आप सभी का Amity Instite पर स्वागत है। तो आइए हम बात करते हैं Physics के कुछ जनरल क्वेश्चन है जो कि प्रायः PCS/SSC/NDC में पूछे जाते हैं। तो आइए देखते हैं आज के कौन-कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये सभी क्वेश्चन प्राय प्रीवियस है। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है। सदिश का इंग्लिश होता है वेक्टर, वेक्टर नहीं है। तो देखिए विस्थापन जो होता है सदिश राशि होता है, वेग सदिश है और बल भी आपका क्या होता है, सदिश होता है। तो आपका आयतन जो होता है वह सदिश राशि नहीं होता, अदिश होता है। क्या होता है? अदिश राशि होता है। ध्यान दीजिएगा। प्रिय मित्रों, मेरे, मेरे सभी से अनुरोध है कि कृपया वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं कोशिश करूंगा कि बेस्ट एजुकेशन आपको इस चैनल पर प्रोवाइड किया जाए। आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या करना चाहता है। निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश है? तो देखिए ऊर्जा सदिश नहीं है, अदिश राशि है। कार्य भी अदिश राशि है, दाब भी अदिश राशि है। तो आपका संवेग, संवेग जो है आपका सदिश राशि है, इस चीज को याद रखिएगा। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को शेयर अधिक से अधिक करें, सहायता करें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित कौन सी राशि सदिश है? क्या है? सदिश है। सदिश में क्या होता है कि एक वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं, इसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होगा। तो जैसे देखिए समय, समय आपका अदिश राशि है, चाल आपका अदिश राशि है, दूरी आपका विस्थापन, विस्थापन आपका सदिश राशि है, जिसमें डायरेक्शन भी होता है और मैग्नीट्यूड भी होता है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। हवाओं की ऊर्जा होती है, हवाओं में जो ऊर्जा होती है केवल गतिज ऊर्जा होती है। सभी क्वेश्चन पूछे हुए हैं। हवाओं में केवल गतिज ऊर्जा होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिकी राशि प्राप्त की जाती है? तो आपका द्रव्यमान होता है। क्या होता है? द्रव्यमान। द्रव्यमान को इंग्लिश में मास कहते हैं। क्या कहते हैं? मास। संवेग को मोमेंटम कहते हैं, ठीक है, और वेग को वेलोसिटी कहते हैं।
वेलोसिटी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर हम लोग फाइव देखेंगे। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या है? तो ये अपकेंद्रण पर काम करता है। अपकेंद्रण होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। ये केंद्र से बाहर की तरफ लगता है। केंद्र से कैसे लगता है? बाहर की तरफ ये लगता है। अपकेंद्रण याद रखिएगा, सेंट्रीफ्यूगल इंग्लिश में इसको कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, न्यूटन का पहला गति नियम संकल्पना देता है लॉ ऑफ इनर्शिया, जिसको जड़त्व कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया। कोशिश करेंगे कि दोनों आपको भाषाओं में प्रोवाइड किया जाए। रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है? तो रॉकेट न्यूटन का तीसरा नियम पर सिद्धांत करता है। देखिए एमटीएस में पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फाइव नाइन देखते हैं, सॉरी। पत्थर को अगर ठोकर मारने पर व्यक्ति को चोट लगता है, कारण क्या है? तो ये प्रतिक्रिया है, एक्शन रिएक्शन। तो यहाँ पर रिएक्शन होता है। आपने पत्थर को ठोकर मारा तो एक्शन किया, उधर से जो मिलता है उसको प्रतिक्रिया कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। दूध को मथाने पर क्रीम अलग हो जाती, इसका कारण क्या है? अपकेंद्रण होता है। क्या होता है? अपकेंद्रण। दोस्तों मैं एक भी फिर आप लोग को याद दिलवा दूं कि कृपया वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। इसी तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर देखते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कहना चाहता है और वीडियो पूरा देखें। रॉकेट की गति पर निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू होता है? सिद्धांत गलत लिखा हुआ है, थोड़ा टाइपिंग में उसको देखिएगा। तो यहाँ पर जो रॉकेट का होता है वे संवेग का संरक्षण पर काम करता है। किसका? संवेग का संरक्षण पर आपका रॉकेट की गति काम करता है। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती हो तो उसका भार क्या होता है? तो उसका जो भार होगा अपरिवर्तित रहता है। क्या रहता है? अपरिवर्तित, कोई चेंजिंग नहीं होता। बॉल पेन जिससे हम लोग लिखते हैं किस सिद्धांत पर काम करता है? तो गुरुत्व बल, ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फोर्स पर काम करता है। कौन सा बल पर? ग्रेविटेशनल फोर्स पर काम करता है। ठीक है, बॉल है तो नीचे की तरफ रहता है, ग्रेविटेशनल फोर्स पर काम करती है। ये सब क्वेश्चन देखिए सभी पूछा हुआ है, पीसीएस लेवल के ये सभी क्वेश्चन है और इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किसी पिंड का वजन किसके केंद्र से प्रतिक्रिया करता है? तो दोनों का करेगा। ए और बी गुरुत्वाकर्षण बल से भी करता है और द्रव्यमान के केंद्र से भी प्रतिक्रिया करता है।
तुल्यकाली उपग्रहों के परिक्रमण की अवधि कितनी होती है दोस्त? तो ये ओनली फॉर 24 घंटा का होता है। तुल्यकाली उपग्रह जितने भी है उनकी 24 घंटा होता है। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने से इसकी समावधि क्या होगी? तो पेंडुलम को जब हम ले जाएँगे तो समावधि वहां पर बढ़ती है। क्या होती है? बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर 17, वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है, ये ग्रेविटेशनल फोर्स के द्वारा रखी जाती है। ये ग्रेविटी नहीं होता तो यहाँ पर हवा नहीं हो पाता। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। बल, बल किसका है? तो बल आपका द्रव्यमान और त्वरण का है। द्रव्यमान और त्वरण का जो गुणनफल होता है उसी को बल। बल का यूनिट क्या होता है? न्यूटन। क्या होता है? न्यूटन। इन्होंने फोर्स किया था, इंग्लिश इसका फोर्स होता है। आइए देखिए, निम्न में से कौन सा एक क्षयकारी बल है? तो क्षयकारी अस्थिर विद्युत जो बल होता है वो क्षयकारी बल के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा जो होता है वह स्थित ऊर्जा होता है। क्या होता है? स्थित ऊर्जा होता है। याद रखिएगा, एक लाइन का क्वेश्चन था। बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण क्या है कि उसका घनत्व जो होता है कम होता है। घनत्व क्या होगा? कम होता है। एक वर्षा की बूंद गोलाकार आवृत्ति के कारण क्या है? तो पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होता है। क्या होता है? पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होता है। क्वेश्चन हमें आशा है कि क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा। लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर जाता है? तो उसमें होता है केशिकाएं क्रियाएं होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इससे क्वेश्चन रहता है। पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर ना चिपकने के कारण क्या है? असमंजक बल का अभाव। असमंजक बल को एडहेसिव फोर्स कहते हैं, ठीक है, इंग्लिश में इसी कारण है। लास्ट क्वेश्चन है इसके, पानी से निकलने पर शेविंग ब्रश के बल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण क्या है? जिसका कारण क्या है? पृष्ठ तनाव, जिसको इंग्लिश में सरफेस टेंशन कहते हैं। तो प्रिय मित्रों, वीडियो पूरा देखें, अच्छा से देखें, ठीक है। और ये सभी एक वन लाइनर क्वेश्चन है, परीक्षा में प्राय देखिए पूछे जा चुके हैं। Thanks to all of you. Next video में हम लोग मिलते हैं। बाय।